नमस्कार दोस्तों आपने पूछा मुझे दिन के समय नीन बहुत आती है और नीन भी ऐसी कि कई बार मैं खाना खाते खाते सूजाता हूँ कभी ओफिस में मीटिंग के दौरान मुझे नीन आ जाती है यहां तक कि मैं बाते करते करते भी सूजाता हूँ इसकी वज़े से मैं बहुत शर्मिंदगी महसूस करता हूँ मुझे इसके लिए क्या करना चाहिए अब बिल्कुल शर्मिंदगी महसूस ना करें यह एक ऐसी कंडिशन है जिसमें हमें बहुत जादा नीन दाती है और इसे हम बुरते हैं स्लीप हाई पर सोमनिया आपको पता ही नहीं चलता कि आपको अपने डेली रूटीन में खाना खाते बागते या बाते करते करते अचानक से सू जाते हैं आपको नीन्द आ जाती है नीन्द का अटैक आ जाता है इसके लिए कुछ स्टेप्स आपको उठाने हैं सबसे जरूरी जो है वो है आपको अपना sleep cycle उसको ठीक करना है जब आपकी body clock ठीक होगी तो आपको इस समस्या से काफी हद तक छुटकारा मिल जाएगा पहला step आप एक ही निश्चित समय पर सोएं और जागें दूसरा रात की नींद बहुत ही आराम दायक और भरपूर हो अंडिस्टर्ब्ड हो इसके लिए आपका bedroom सापसुत्रा शान्त हो जहां शोर गुल ना हो और इसके लवा वहाँ पर अंधीरा हो जादा रोशनी ना हो तीसरा शाम को चार बजे के बाद चाई कॉफी जैसी चीजें जिनमें कैफीन होता है उनको योजना करें चौथी चीज दिन की समय कुछ टाइम धूप में बिताएं धूप में रहने से रोशनी में रहने से आपका sleep cycle बहुत इंप्रूव होता है और इसके अलावा आप अपने शरीर के अनुसार अपनी क्षमता के अनुसार कुछ योगा भ्यास जरूर करें अगर आप अपने आप नहीं कर पाते हैं तो परिवार की मदद ले सकते हैं बहुत जादा अगर कुछ नहीं कर पाते हैं, तो एट लिस्ट सूक्ष्म व्यायाम जरूर करें, जॉइन्ट रोटेशन जरूर करें. और इसके साथ आप प्रानायाम करें. प्रानायाम में आप कपालभाती, अनुलोम, विलोम, ब्रामरी और ओम का उत्चारण करें. प्राना प्रानायाम करते वक्त भी आपको नींद आ जाए, तो उसके लिए आप आँखे खुली रखकर प्रानायाम का प्यास कर सकते हैं. तो ये कुछ उपाये आप अपनाएं, और इसके साथ एक घरेलू उपाये में बता रही हूँ, जो बहुत ही लाब दायक है, और अचूख है मैं नहीं बता रही हूँ, ये बाबा रामदेव जी का बताया हुआ उपाय है, रात को सौफ, कुछ गुलाब की पतियां और मुलेटी, इनको पानी में भिगो दे और सुबह इस पानी को छान कर, दिन भर इस पानी का प्रयोग करें, एक एक दो दो घूट आप इस पानी को बहुत मदद मिलती है, एक चीज का खयाल रखें कि परिवार का प्यार और सहयोग इस सिती से निबटने में बहुत जादा जरूरी है, ना तो आप उनका मजाक उड़ाएं और ना ही इस चीज को हलके में लें, पूरा साथ दें और जल्दी ही आप देखेंगे कि आपका जो परिवार का सदस्य है, वो इस समस्या से बाहर आ गया है, सिती बहुत जादा गंबीर होने पर डॉक्टर की सलहा लेना ना भूले, अपना ख्याल रखें, नमस्कार